प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार, जय मां इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 6 नवंबर 2019, दिन बुधवार, शुक्ल पक्ष, कार्तिक मास, संवत 2076, तिथि नवमी और दशमी। नवमी सुबह सुबह तक है, 7:20 तक, उसके बाद दशमी प्रारंभ हो जाएगी। नक्षत्र शतभिषा, राहु काल 12 से 1:30, दिशाशूल उत्तर पूर्व दिशा। आज हम आपसे बात करेंगे नवग्रह जब अति प्रसन्न ना हो, आप नाना भांति के नवग्रहों के उपाय करते हैं, रतन पहनते हैं, मंत्र आदि पढ़ते हैं, दान आदि करते हैं। उसी में एक उपाय आता है आपके नवग्रह के व्रत अनुष्ठान। किसी व्यक्ति का सूर्य अत्यधिक कमजोर है, तुला राशि पर सूर्य नीच राशि में, मेष राशि के सूर्य उच्च राशि के, सिंह राशि के सूर्य अपनी राशि के। चंद्रमा की स्थिति भी नीच उच्च होती है, स्वराशि होती है, सभी ग्रहों के साथ ऐसा होता। आपकी जन्म पत्रिका में कोई भी ग्रह यदि अत्यधिक अशुभ है, मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनना, बड़े हमारे भोले सीधे सच्चे दर्शक हैं, और ऐसे भी आप में से बहुत दर्शक हैं जो हिंदी पढ़ने का बराबर नहीं जानते हैं, ऐसे भी दर्शक हैं जो संस्कृत नहीं जानते हैं, और ऐसे भी दर्शक हैं जोड़ तोड़ करके सब काम कर लेते हैं, और ऐसे भी दर्शक हैं कि वो देखो बिल्कुल भोली भक्ति जानते हैं, आसान क्रियाएं उनकी समझ में ज़्यादा आती हैं, और ऐसे भी दर्शक हैं जो अनुष्ठान में और विभिन्न प्रकार के अच्छे कर्म में बड़े पारंगत हैं। हर तरह की रंगीली दुनिया है, है ना। जैसे कक्षा में छात्र होते हैं, एक स्टूडेंट बहुत आला दर्जे का होता है, बहुत होशियार होता है, एक स्टूडेंट मध्यम होता है, एक स्टूडेंट थोड़ा सा बेचारा पीछे से होता है, पढ़ाई लिखाई में कमज़ोर सा होता है, कभी भी शिक्षक की निगाह से निगाह नहीं मिला पाता, बस पीछे बैठ जाता है, है ना। तो कई कई तरह के हम ऐसे ही साधक होते हैं, ऐसे ही स्टूडेंट होते हैं। तो आज हमारा जो ये सब्जेक्ट है उन छात्रों के लिए है जो साधना लेवल में थोड़ा सी कमज़ोर हैं या जो चाहते हैं हमारा काम भी बन जाए और हम कोई आसान सी साधना कर लें। ऐसी स्थिति में व्रत साधना सबसे अनोखी और अनुपम और सरल है। जैसे आपकी हथेली के सूर्य धूमिल हैं, सूर्य कमज़ोर होंगे, नेत्र समस्याएं बनेंगी, बोन्स में समस्याएं आएंगी, चेहरे पर दाग धब्बे बढ़ेंगे, आपकी वाणी की ओजस्विता समाप्त होगी, चेहरा आपका निस्तेज होने लगेगा, आपकी आंखों का बल कमज़ोर पड़ेगा, आपका शौर्य, आपकी कीर्ति, आपकी प्रसिद्धि, आपकी वाणी का वजन, आपका कदकाठी कमज़ोर पड़ेगा। रुतबा, बुध कमज़ोर होगा, वाणी कमज़ोर होगी, वाणी का प्रभाव कमज़ोर होगा, आपका वाणिज्य गणित क्षेत्र कमज़ोर होगा। बहुत सारी चीज़ें, हर ग्रह का अपना अपना एक अलग कायदा होता है, वो आज बताने का सब्जेक्ट नहीं है। अब कुल मिलाकर के आपका कोई भी ग्रह कमज़ोर है उसके निमित्त आप व्रत रखिए। जैसे आपका सूर्य बहुत कमज़ोर है तो सूर्य के आप 21, 19, 11 व्रत नहीं रख पाते हैं, 5 व्रत रख लीजिए। संकल्प कर लीजिए कि हे सूर्य नारायण, मैं आपके निमित्त 5 व्रत रखूंगा, रखूंगी, बस ऐसा नियम बनाएं और 5 व्रत रख लें। भगवान ने कभी नहीं कहा कि आप मुझे बहुत सारा चढ़ाइए, है ना। जैसे एक माता पिता अपने बच्चों से ये नहीं कहते आप बहुत सारी तनख्वाह हमें ला के दीजिए, बस बेटा आप सुखी रहिए, हमारा मान सम्मान करिए, बस यही हमारी खुशी है, आप हमारे साथ प्यार से रहिए। माता पिता को क्या चाहिए? ऐसे ही भगवान बहुत बड़ी उम्मीदें हमसे नहीं रखते हैं, वो तो बस ये है कि हम उनकी साधना करते रहें, अच्छे मार्ग पे चलते रहें, वो हमसे प्रसन्न रहते हैं। तो आप सूर्य के 5 व्रत रख लीजिए। अब सूर्य का व्रत कैसे रखें? उसमें नमक नहीं खाते। अब हर व्रत का अलग अलग तरीका होता है। हमने हमारी वीडियो गैलरी में जाइए, हमने पूरे 7 के 7 दिनों के जो व्रत होते हैं वो पूरे हमने बताए हुए हैं कि shanivar ka vrat कैसे रखें, रविवार का व्रत कैसे रखें, मंगलवार का व्रत कैसे रखें, बुधवार का व्रत कैसे रखें, मंगल का व्रत कैसे रखें। सात के सात व्रत का हमने उसमें बताया है। आप जैसे लिखेंगे ravivar vrat vidhi प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा, ravivar vrat vidhi प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा, आपके सामने वो रविवार का व्रत आ जाएगा। आपने देखना है मंगल का तो मंगल का देख लीजिए, तो वहाँ से आप व्रत की विधि ले, ले लीजिए, आपको पता लग जाएगा। या व्रत की किताब भी आती है, मंगलवार के व्रत की किताब आती है, बुधवार के व्रत की किताब आती है, सोमवार के व्रत की किताब आती है, है ना। चार पाँच दस रुपये तक किताबें आ जाती हैं, बहुत महंगी नहीं होती हैं, बीस रुपये ले लेगा कोई आपसे, तो वो किताबें आपके घर में होनी चाहिए। या आप डायरी बनाएं, जो हम बताते हैं, जैसी व्रत की विधि आदि बताते हैं, उसमें आप नोट डाउन कर लीजिएगा, काम आएगा। तो आज ये हमने फार्मूला बताया है कि यदि आपका कोई ग्रह बहुत वीक है तो कम से कम आप व्रत तो हर व्यक्ति रख सकता है। उसमें लंबे चौड़े नियम नहीं होते हैं, बस थोड़ा सा पेट पूजा से परहेज हो जाता है। और यदि आप डायबिटिक हैं तो आप फलाहार ले सकते हैं, क्योंकि जैसे रविवार का मंगलवार का व्रत है, मीठा व्रत होता है, करीब करीब व्रत मीठे होते हैं, तो आप उसमें फलाहारी ले सकते हैं, फल ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं, जिन्हें चाय का शौक़ है थोड़ी बहुत चाय ले सकते हैं। और आप कोई ऐसा अन्न भी ले सकते हैं जो अन्न में नहीं आता, जैसे आपने नवरात्रों के व्रत में आप ओगले का आटा लेते हैं, कुट्टू का आटा लेते हैं, सामक की चावलों की खीर बना लेते हैं, खिचड़ी बना लेते हैं, आप साबूदाना यूज़ कर लेते हैं। एक बार साबूदाने के बारे में बड़ी भ्रांतियाँ फैली, तो ऐसा नहीं है, ऐसा इतनी गंदगी के साथ साबूदाना नहीं बनता। ये बहुत सारी चीज़ें कई बार हम यूट्यूब पर या कहीं भी दाएं बाएं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी होती हैं जो मेरे दर्शकों को गलत होती हैं, वो हमें देखनी चाहिए। सभी इन्फॉर्मेशन सही नहीं होती और सभी इन्फॉर्मेशन गलत भी नहीं होती, ये ध्यान रखें। तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है, बड़ा बड़ा चढ़ा करके बता दिया जाता, और बहुत इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है बड़ा उसको घटिया दर्जा दे दिया जाता। तो ऐसा नहीं है, साबूदाने की जो फैक्ट्रियाँ हैं वो इतनी गंदगी के साथ ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। और भारतवर्ष में एक लंबे समय से साबूदाना व्रत में, पर्व में इस प्रकार से हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी बात, कोई भी चीज़ लें, अच्छी जगह से लें, अच्छे किसी दुकान से लें, सब मिल जाता। अब पहाड़ी एरियो में कुट्टू पैदा होता है, इसको हम ओगला भी कहते हैं, कुट्टू भी कहते हैं, तो वो गलत नहीं होता, बड़ा गर्म होता है और उसका आप रोटी खाएं बहुत अच्छी लगती है। आप बाजरे की रोटी खाएं बहुत अच्छी लगती है, मकई की रोटी खाएं बहुत अच्छी लगती है। अब शहरी जीवन है, शहरी जीवन में हम जीते जा रहे हैं, सारा खान पान तो हमारा अब बस धरा रह गया। अब तो पता नहीं क्या क्या चीली टमाटो, चीली पोटैटो, पता नहीं क्या क्या चीली चीली हो रहा है, बस कुछ भी नहीं है। और क्या है, एक एक शरीर में कितनी बीमारियां हैं, एक एक शरीर में पचास पचास बीमारियां हैं। हर तीसरे व्यक्ति को डायबिटीज़ है, हर तीसरे व्यक्ति को बीपी है। अब डॉक्टर भी कई बार डरा देते हैं, आप ये मत खाइए, मक्खन मत खाइए, फलाना मत खाइए। क्या भारतवर्ष में क्या दूध की गंगाएं बहती थी, मक्खन के भंडार के भंडार भारत में हुआ करते थे। अब वो लोग खाते थे, क्या वो बीमार रहते थे? उस वक्त व्यक्ति हष्टपुष्ट रहता था। आज कहाँ दारा सिंह है, है? तो कहने का मतलब यही है कि देखो भाई, आज भी हमें पुरानी कल्चर की तरफ लौटना पड़ेगा। आप अच्छे से कहीं से बाज़ार से थोड़ा, आप शहर में भी रहते हैं, ढूंढिए, क्या नहीं मिलता, भगवान मिल जाते हैं ढूंढने से। आप अपने बच्चों को आदत डालिए, अच्छा पौष्टिक आहार की आदत डालिए अच्छे से। मकई की रोटी कई बार महिलाएं भी देखो भाई, बुरा मत मानना, आप लोग भी कई बार आलस्य कर जाती हैं कि बस बाज़ार से मंगा लो, जंक फूड खा लो, ये मंगा लो, वहाँ के ढाबे से ये मंगा लो। नहीं साहब, कोशिश किया करें थोड़ा थोड़ा बच्चों को आदत डालें। कभी कभी मकई का पराठा खिलाएं, बहुत अच्छा लगता है। बाजरे की रोटी बच्चों को खिलाएं, कभी कभी खिलाएं, हम हमेशा नहीं करें, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप यूज़ करें, शरीर के पौरुष तत्व को सहायता मिलती है, आपका एक तरह से बल वृद्धि होती है, आपकी मेधा वृद्धि होती है, अच्छा आपके शरीर में विकास होता है, अस्थि मज्जा वसावास का अच्छे विकसित होती है आपकी। तो इन चीज़ों से परहेज ना करें। आप देखो खाने में क्या चॉकलेट खा लो, खाने में क्या ये खा लो, अरे भैया इमरती खाओ, रसगुल्ला खाओ, बर्फ़ी खाओ, कुछ नहीं होगा, डरिएगा मत, बिल्कुल मत डरिएगा। डायबिटीज़ के लोग फलों से परहेज कर जाते हैं कि साहब फलों में मिठास होती है, बिल्कुल मिथ्या है। फलों की मिठास नेचुरल होती है। सरकार, आप डायबिटीज़ में पंद्रह सोलह फल इस प्रकार के हैं, आप बेधड़क खा सकते हैं, कुछ नहीं होगा आपको। आप जामुन तो आपने सुना होगा, ब्लैकबेरी आप खूब यूज़ कर सकते हैं, गुआवा अमरूद यूज़ कर सकते हैं, एप्पल यूज़ कर सकते हैं, संतरा आप ले सकते हैं, माल्टा आप उसमें ले सकते हैं। कुछ फल ऐसे हैं जैसे आम है, आम बहुत ज़्यादा मीठा होता है, आम का थोड़ा सा परहेज़ किया जाता है और जो इंसुलिन लेते हैं उनके लिए परहेज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ तक कि पूर्ण आप जानकारी रखिएगा, बहुत सारी ऐसी खाने पीने की जो कुदरत ने हमने खजाना दिया है ना, उससे महरूम मत रहिए, उससे वंचित मत रहिए। और एक चीज़ मैंने बड़ा प्रैक्टिकली देखी है कि एक परिवार में एक आदमी को शुगर है तो उस घर में फल आएगा ही नहीं। सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कहीं कहीं ऐसा है। नहीं साहब, औरों को आप क्यों मुंह बंद करते हैं? आपको शुगर है तो कम से कम औरों को तो खाने दीजिए। मैंने देखा है ऐसी कई कंप्लेंट्स मेरे पास आती हैं, शेयरिंग होती है, देखो दुनिया मेरे पास आती है, बैठते हैं अपनों से अपनी बातें होती है। तो कम से कम जो चीज़ हमें पसंद नहीं दूसरे को मत रोकिए, उसको खाने दीजिए। आपके बच्चों को थोड़ा सा आदत डालिए, अच्छी अच्छी चीज़ें खिलाने की आदत डालिए, उन बच्चों का विकास होगा। आज सब कुछ पैकेट का खा रहे हैं, है ना, बस विश्व बाज़ार से ये पैकेट लिया है, इसमें इतने विटामिन्स हैं, इतने मिनरल्स हैं, लेकिन असली चीज़ हम बच्चों को नहीं दे पा रहे हैं। आज हर घर में बच्चा चॉकलेट मांगेगा, इमरती नहीं मांगेगा, बर्फ़ी नहीं मांगेगा। अब ये ऐसा भी है कि हर शहर में ये चीज़ें प्योर नहीं है, लेकिन वो इम्प्योर भी होकर के चॉकलेट से अच्छी हैं। वो घटिया से घटिया होकर भी आपकी मकई का पराठा आपके पिज़्ज़ा से बहुत अच्छा है।
आपके घर के गाजर का हलवा आपके चीली पटाटो से बहुत अच्छा है। इतने केमिकल्स इनमें डाले जाते हैं कि बस पूछिएगा मत। देखो मेरा सब्जेक्ट क्या था, कहाँ हम चले गए, माफ़ करिएगा, सॉरी सॉरी चाहते हैं आपसे। मन करता है कई बार आपको ज़्यादा से ज़्यादा बता दूं, बस ये लालच मेरे मन में कौन जाता है। तो मेरे दर्शकों, जो बड़े बड़े उपाय ना कर सकते हों तो वो व्रत साधना अवश्य करें। व्रत साधना से भी हमारे जीवन में बड़ा परिवर्तन आता है और वो ग्रह हमारा प्रसन्न हो जाता है और हमें उस ग्रह के कारण जो जीवन में समस्या आ रही होती है, प्रॉब्लम आ रही होती है, वो हमारी व्रत रखने से भी दूर हो जाती है। बहुत लोग कहते हैं व्रत रखने से क्या होता है, ऐसा नहीं है। उपहास, एक शब्द है उपहास और एक है उपवास। तो उपहास करना बेकार है, लेकिन उपवास रखना अपने आप में बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। तो आप उपवास रखें, नाना भांति के उपवास रख सकते हैं, लेकिन अपने शरीर को देख करके। ये भी ना हो कि सप्ताह में छः दिन आप व्रत रखें। व्रत के भी नियम कायदे होते हैं। कभी समय रहा और बहुत सारी चीज़ें आपके संग शेयर करता रहूँगा। आइए दर्शकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं हम छप्पन भोग ग्रहण करने वाले बांके बिहारी भगवान श्री कृष्ण से।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुवाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान श्री कृष्ण आपके रोम रोम में बस रहे हैं।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। दर्शकों, ज्योतिष की मदद भी आप ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा जीवन में तकलीफ़ें हैं तो कहीं किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को मिलकर भी आपके जीवन की तकलीफ़ें दूर अवश्य हो सकती हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार, जय महेंद्राक्षी।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था। तो मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।